हम हमारे पास से कितने भी भागने की कोशिश करें पर भाग नहीं सकतें कभी ना कभी उसे कन्फरंट तो करना ही पड़ता है ये करने में हमें चाहने वाला हमें हेल्प कर सकता है इसे एक ब्यूटिफुल सी थीम के साथ आज के हमारी मुवी एंजल आइस जो 2001 की एक रोमैंट एक हॉलिवड मुवी है ये आती है इसमें दो स्टेंजर बहुत ही अजीब से कंडिशन्स में मिलते है इन तोनों के पास लाइफ के बारे में सिक्रेट्स है अब आगे क्या होगा ये हम एक्स्पनेशन में जानेंगे स्टार्ट करने से पहले में आप सब से रिक्वेस्ट क हुआ था इसमें एक आदमी को हेल्प कर रही थी इसके पाद ब्रीच के इस हाथसे को एक साल गुजर चुका है हमें हमारा और एक में गैरेक्टर दिखाया जाता है जिसका नाम में कैच कैच रस्ते से जा रहा था उसने देखा एक आदमी अपनी गाड़ी में चावी छोड आने वाला था इस वज़य से उससे फाइट कर रहा था पर कैच कहता है मैं सिर्फ तुमारी हेल्प करना चाहता था इसी के पैरलल में हम फिर से शेरान को देखते हैं वो एक डेट पर आई हुई थी डेट पर एस पुलिस ऑफिसर उससे क्या-क्या क्वेशन पूछे जाते ह इसकी frustration वो बता रही थी वो कहती है सब लोग मुझसे पूछते है क्या मैंने किसी को मारा है पर कोई नहीं पूछता क्या मैंने किसी को सेव किया है डेटिंग करना उसे अच्छा नहीं लगता तो जल्दी से घर आ जाती है नेक सिन में हम कैच को उसकी बिल्डिंग में कोई भी घर में अंदर आ सकता है इसके बारे में उन्हें बता देता है उसकी नेवर और नेवर का बेटा ये दोनों घर में अकेली रहते है उसकी नेवर उसे थैंक्यू कहती है तो उसने पूछा अगर तुम चाहो तो मेरे साथ हैंग आउट कर सकते हो कैच किसी भी में इंट्रेस्टेड नहीं था तो वहाँ से चला जाता है इसके बाद नेकसिन में हम देखते हैं शारान को उसके ब्रदर ने बुलाए था तो उसके पास सोचली की उसका ब्रदर कहता है हमारे पैरेंस फिर से शादी करें हैं ये बाद शारान के लिए बहुत ही आजीब थ उसकी मदर और फादर में हमेशा से जगड़े होते रहते थे ब्रदर ने कहा कि वो चाहते कि तुम भी वहाँ आओ शारण उसके फादर की नहीं जम दी वो गुशती है कि फादर भी यहीं चाहते हैं कि मैं वो अटेंड करू उसका ब्रदर कहता है हम उस्वर बात कर रहे हैं उसका ब्रदर एक्चुली अभी भी अपने फादर से डरता है इस बात पर शारण को बहुत ही गुसा आ गया उसे लगता है कि अपने फादर को लेकर उसने जो भी किया वो ठीक किया था उसका ब्रदर भी गुसा हो गया और निकल जाने के लिए कहता है शारण इन सब चीज शारन इसे इग्नोर कर देती है अगली दिन जब वो अपने को वरकर्स के साथ ब्रेकफास्ट कर रही थी तब आजाना इसे कुछ गुंड़े आए इन्होंने इन पर गोलिया चलाना स्टार्ट कर दिया शारन बजगे और इनका पीछा करने लग जा दिया ये जो भी हुआ ये उसे मार डालता तभी कैश ने उसे बचा लिया वो उसके लिए बहुत ही थैंक्फुल थी इसके बाद हम देखते हैं कैश अपनी मदर की तरह एक लेड़ी के पास आया वो उसे कहता है कि मैं आज एक लड़की से मिला वो पुलीस ऑफिसर है इस लेड़ी को यह सब सुनकर बहुत यह अच्छा लगा कैश हमेशा इस लेड़ी का बहुत खयाल रखता है रात में शरन अपने फ्रेंज के साथ बाहर में थी उसे जरा अंगमफटेबर लगा और वो वाश्रूम चली गई आज उस पर गोली चली थी पर वेस्ट की वज़े से वो बच गे सब चीजों क अपना नाम बताते है शरन पुछती है कि तुमने इस सब किया क्यों मेरी जान बचाने के लिए तुमने अपनी जान दाओ पर लगा दिये वो कहता है कि उस मुमेंट में मैं कुछ भी सोच नहीं सकता था मुझे जो लगा वो मैंने कर डाला और वैसे भी तुम्हारी जौब इससे कहती है तुम्हें भी कॉप बन जाना चाहिए वो कहता है मैं हैट में अच्छा नहीं दिखूंगा ये दोनों इस पर बहुत हसे है इसके बाद दोनों जब बाहर आए तो शरन पुछती है अगर तुम जाहो तुम्हें लिव दे सकती हूँ कैस ने का मुझे चलना ही अच्छा लगता है उसे लग रहा था कि शैरन ट्रंक है वो गयती कि ऐसा कुछ भी नहीं उसे फोर्स करकर अपने साथ लेकर गई कैस शैरन को ही देख रहा था वो पुछती कि ऐसे क्यों देख रहे हो वो कहता है तुम विदावट उनिफॉम नॉर्मल लोग की तरह कैसी ल और चीज के बारे में बात करना चाहती थी कैस ने कहा इशायद हमारा मिलना तरह था वो कहती कि ऐसा क्यों इसके पीछे क्या लॉजिक हो सकता है कैस कहता है हमारे ब्रेंड में अलग-अलग वेवस होती है हमें जो लोग अच्छे लगते हैं हम उनके पीछे खीचे जले आत उसके उपर गाड़ी के लाइट साय तुसे अपने पास्ट के बारे में याद आ रहा था उसका अब एक बहुती डेंजरस एक्सप्रियंस है इसके बारे में हमें आगे पता चलेगा अगले दिन शेरन अपनी मदर से मिलने के लिए इसकी ब्रदर की वाइफ घर से निकल ही रही थी उसका हाल उससे पूछ लेती है उसके ब्रदर की वाइफ ने का तुम्हें भी तुम्हारे पैरेंस के शादी में आना चाहिए सबको अच्छा लगेगा शारन मदर से मिलकर पूछती है या जानक से यह सब क्या चल रहा है आप दोनों फिर से शादी क्यों करना चाह चाहते है एक नई शुरुवात करना चाहते है शारन को बात सही नहीं लगती है उसे लगता है कि पहले जैसा था वैसा ही चलता रहेगा उसके फादर उसकी मदर को बहुत मारते थे इसी वज़े से उन्हें हिट करती है एक दिन फादर ने मदर को बहुत मारा था तो शारन पुलिस बुला ली इसके पास शेरन उसके फादर ने कभी एक दूसरे से बात नहीं कि शेरन किसे से बात करना चाहती थी उसे किसी के सहारे की जरूरत थी तो उसने कैज को कॉल किया अगली सुबह ब्रेकफास्ट पर डेट के लिए जाने वाले थे सुबह हुई तो शेरन बह देट देती हो तो सामने वाले आदमी को उसका पूरा शेडूल चेंज करना पड़ता है तुम्हें इस तरह से नहीं करना चाहिए शैरन ने उसे सौरी कहा वो कहती कि मैंने तुम्हें मैसे छोड़ा था कैज के हाथ में कॉफी थी तो एक कॉफी उसने मांग ली कैज गुसा है फिर भी उसे दे देता है शैरन को कैज बहुत ही अजीब लगता है उसे बुश्चती कि तुम करते क्या हो वो इसके बारे में कैज उसे कुछ भी नहीं बताता उसने उससे बहुत सारे personal question पूछे वो कैज कुछ भी बता नहीं रहा था वो उस पर चेड़ गई कहती है तुम इस बात पर इन दोनों में जगड़ा हो गया और कैच वहाँ से चला जाता है। शारन बहुत ही इंडरस्टेट थी तो उसका पीछा करते करते उसके घर तक आगे। कैच की घर में आकर देखा तो कुछ भी फरनीचर रगरा नहीं था। पुझती कि तुम एसे यह से रह सकते हो। यह लेडी उसके लिए खुश है कैस ने का वो मुझ पर जरा नाराज है वो गहती है उसे सौरी कह देना कैस कहता है कि मेरी कोई भी गलती नहीं थी इस लेडी ने का फिर भी सौरी कह दो जब भी आदमी सौरी कहते है तो लड़कियों को बहुत अच्छा लगता है कैस ने दिन पिकनिक के लिए चले जाते है एक ब्यूटिफुल के लेक के पास आये हुए थे क्याज कहता है कि चलो हम स्विमिंग करते है शारन जड़ा कत्रा रही थी तो कैज हाइट बर गया वहां से जम करता है शारन भी उसके पीछी बीचे आके एक पानी में किस करते हैं और फिर पास पास मारा था उनके नेबर्स ने पुलीज बुलवाई थी शारन के फादर की तरह ही उसका ब्रदर भी अपनी वाइफ को मारता है इस बात से बहुत ज़्यादा गुस्सा हो के अपनी ब्रदर की वाइफ से बात करते है कहती है जो भी हुआ मुझे सच-सच बता दो ब् तुम्हारे बच्चों को मारेगा ब्रदर की वाइफ ने का कि हमारे बीच में मत पड़ो जो भी होगा हम देख लेंगे शारन अपने ब्रदर की पास आई वो कहती है तुम भी फादर की तरह हो उसे जोर से पंच मारती है थोड़ी देर में कैज उससे सहारा देने के लिए उसके घर आ जाता है वो रोकर कहती है कि मुझे जो सही लगा मैंने वही किया था उसके फादर उसकी मदर को मार रहे थे उसने पुलीस को बोला एक सही चीज़ की पर फिर भी उस इंसिटन के बाद उसकी फैमिली ने उसे एकसेप नहीं किया कि आज कहता है तुमने अपनी म ब्रदर अभी भी छोटा है उसे भी इस काम में मत धके लो तुम्हारे ब्रदर के बास एक चांस है वो अपने लाइफ सही से जी सकता है शैरन कभी-कभी अग्रेसिव है पर फिर लोगों का वो खैल रखती है उसकी कोवरकर को देखकर बहुत अच्छा लगा वो फिर कैस से मिलने के लिए आई वो कहती है मेरे मदर और फादर फेसे शादी कर रहे है उसे वहाँ जाना चाहिए या नहीं इस बात को लेकर वो ज़रा कन्फ्यूस थी कैस कहता है अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे साथ आ सकता हूँ शैरन को भी आइडिया अच्छा लगा आज शै चलते चलते एक जैस के बार के सामने आए शैरन ने नोटिस किया कैस इसमें बहुत इंट्रस्टेड है तो उसे अंदर लेकर जाती है कैस का इस म्यूजिक पर बहुत कॉंसेंट्रेशन था वो शैरन के साथ डांस करता है डांस के बाद वो खुद ट्रमपेट बजाने के लि बार की वाक है तब इनका पीचा करते करते बार का उनर पहुच जाता है वो आकर कैज को स्टीवन लेंबर्ड बुलाता है वो गहता है बहुत दिनों से तुम आये नहीं मैंने जब तुमारा आवास सुना तो एक ही जटके में पहचान गया कि तुम ही हो कैस जैसा प्रिटे से चला जाता है श्रुन को अभी इसका नाम पता चला तो इसके बारे में उसने सर्च किया उसे पता चला कि ब्रीच पर जो हदसा हुआ था इस पर कैज भी था पर कैज का मूवी के फर्स्ट में प्रिच पर शरुन ना जिस आदमी को बचाया था इस टीवन ही था इस एकसि के बाद स्टीवन कभी घर पर ही नहीं गया जो भी हुआ था इस सब की मेमरीज वो ब्लॉक करना चाहता था उसे अपनी वाइफ और बेटी की याद ना है इसलिए वा अकेला ही रहता है अगले दिन शारान ने कॉल लगा कर स्टीवन को उससे मिलने के लिए बुलाया वो उसे सेमेटरी लेकर जाती है क्याती है तुम्हारी वाइफ और बेटी की टेथ हो चुकी है तुम्हें इस बात को कंफरंट करना पड़ेगा स्टीवन इस बात को एकसेप नहीं करता और वहाँ से चला जाता है इन सब चीजों की वज़े से शारान बहुत ही परिशान थी वो जादा दिन तक में तुम्हारे लिए कवर नहीं कर सकता उसके कोवरगर की वाइफ और प्रिगनन थी अपने आने वाले बेटे के लिए उसे सही से काम करना है इस सिट्टी को क्राइम फ्री बनाना है शारान को बता चला कि जिस ओर लेड़ी के पास ठीवन जाता है वो एक् किसी को भी अंदर नहीं आने दिना चाता उस एक्सिडन के बारे में बात नहीं करना चाता पर आशकल बहुत सारी चीज़ों में उसने चेंज किया था उसका घर अगर तुम देखोगी तो उसे रिन्नवेट करने लग गया था वो तुमारे पैर में पढ़ चुका है एक कर नहीं सकते अब शारन के बैलंस की मैरेज का टाइम आ चुका था वो इसमें अकेली ही कई हम स्टीवन को देखते हैं वो सेमिडरी आ चुका है वो अपनी वो अपनी वाइफ और बेटे के ग्रिव पर गहता है मेरा सब कुछ लुट गया था एक सेगन में सब कुछ बरबा दे रहा था जिस दिन एकसिडन्ट हुआ तब स्टीवन के बेटे का बड़े था यह फैमिली बहुत ही खुश थे इस पल को याद करता है उसके बेटे ने अपना टॉई स्टीवन पर वेका इसी वजह से एकसिडन्ट हुआ था स्टीवन को लगता है कि उससे गारी स्लो चल थी उसने रिग्रेट किया कि अपनी फैमिली के साथ और भी टाइम स्पेंट करना चाहिए था उसने रियलाइस किया उसकी वाइफ और बेटा उससे खुश ही देखना चाहते वो ने बताता है कि मैं अब फिर से प्यार में हूं मैं हमेशा तुम दोनों से भी बहुत प्यार कर प्यारता रहूंगा अब वो अपनी बैर्ड और हैपी इन दोनों मेमरीज को नहीं भूलेगा अपनी आगे वाली लाइफ को उसने एक्सिप्ट किया है इसी के पैरलल में शैरन जब पैरेंस के शादी के पार्टी में थी तो अपनी मदर से मिली वो जाकर फादर से भी बात करना चाहती ती वो पुछती है क्या मैं अभी भी इस फैमिली का पार्ट बन सकती हो कि आपको लगता है कि मुझे यहां होना चाहिए था फादर केहता कि मुझे लगता है कि आप मेरी कोई भी पेटी नहीं है शैरन रोते हूए नीशे आ कए सब लोग शैरन के पैरेंस के ब एक दिन खेल रहे थे एक इलियन इन्वेजन का गेम था हमारे फादर हमारे पास आया उन्होंने हमें काउच पर फिका और खुद भी एलियन जैसे आवाज निकालने लग गए वो दिन बहुत ही ब्यूटिफुल था ये स्टोरी सुनकर उसके फादर उसकी मदर सब लोग रोन कि मुझे तुम्हें पूछ नहीं करना चाहिए था मुझे लग रहा था कि सब कुछ चीजे परफेक्ट होनी चाहिए पर मैं गलत थी शारन ने का मेरे पैरंस ने मुझे एकसेब्ट नहीं किया स्टीवन कहता है कि ये उनका ही लॉस है तुम किसी के भी लाइफ में होना एक ब्लेसिंग की तरह है इस स्वीट सी बात सुनकर शारन को रोना आने लग गया स्टीवन ने कहा कि मेरे वाइफ और बेटे को देखने के लिए गया हुआ था मैंने उन्हें तुम्हारे बारे में कहा मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ शारन ने उसे कले लगा लिया I love you क इसके बाद ये दुनों गाड़ी में बेठें इस बास स्टीवन ट्राइब करता है उसके सारे फियर चोड़कर वो लाइफ में आगे बढ़ना चाहता है अगर हम मूवी में देखें तो शैरन और स्टीवन इन दोनों का पास था जिसों भाग रहे थे फाइनली इसे उन्हो वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मूवीज लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्स्राइब कर दीजे और बेलन डिविशन आइकों दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नि किर